हेलो फैमिली, मैं हूं वरुण कुमार गुप्ता और आज मैं आपको दिखा रहा हूं थ्री बी एच के Apartment ग्यारह सौ अड़तालीस का कारपेट, प्राइस है सिर्फ एक करोड़ पैंतालीस लाख रुपए। लोकेशन इसका होने वाला है on B R T S road, Ravet में ये प्रोजेक्ट है, बहुत ही अच्छी प्रोजेक्ट है। स्टार्टिंग में आपको दिखाऊं, एंट्रेंस पे आपको मिल जाती है अच्छी खासी डोर, क्वालिटी बहुत अच्छी है। वीडियो के माध्यम से अगर क्वालिटी नहीं समझ में आ रही है तो आप आके विजिट कर सकते हैं। विद डिजिटल लॉक के साथ बाहर आपको मिल जा रहा है वीडियो डोर फोन, जिसका आप यूज़ कर सकते हैं। अगर कोई घर के बाहर है तो अंदर से आप देख पाओगे कि घर के बाहर कौन खड़ा है। ठीक है, प्लीज़ अंदर आ जाइए। ये है आपकी फ्लैट के अंदर की एंट्रेंस लॉबी। एग्जैक्टली इसको डिजाइन कर सकते हैं आप अपने तरीके से, बट हाँ ये शो अपार्टमेंट है तो शो अपार्टमेंट में डेवलपर ने इस तरीके से डिजाइन करके रखा है। आप इस तरीके से भी कर सकते हो या तो अपना खुद का इंटीरियर रख सकते हो। इंटीरियर वाला अगर आपके पास कोई इंटीरियर वाला नहीं है तो आपके पास है आपका best property advisor Varun Kumar Gupta, उसको कॉल करें, वो आपको इंटीरियर वाले से कनेक्ट करा देगा। जैसा मैं बताऊं कि आप जैसे आ रहे हो ना, तो पहले आपको यहाँ पे आ रही है बेडरूम नंबर वन। मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ आपके लिविंग, डाइनिंग, बट मैं बताऊं कि अगर ये बेडरूम नंबर वन मुझे थोड़ा सा काफ़ी एक्साइट किया in terms of you know थोड़ी प्राइवेसी काइंड ऑफ थिंग में, तो मैं आपको पहले ये बताना चाहूँगा कि जैसे आप अंदर आए, आपने अपनी लिविंग बना, एंट्रेंस लॉबी बना ली, ठीक है। जैसे आप अंदर आते हो ना, तो ये है आपकी बेडरूम नंबर वन। आप नोटिस करना, आप पहले इसका कलर देखो, ठीक है, इसकी लेंथ देखो, इसका टेक्सचर देखो, एंड जस्ट फिर आप अपने कैमरे को पीछे मोड़ो और सेम एंट्रेंस पे देखो, तो दोनों की क्वालिटी, कलर, टेक्सचर सेम है। कैसा होता है ना, जब आपकी अच्छी सेम चीजें यूज करते हो ना पूरे अपार्टमेंट में, तो एक स्टैंडर्डाइजेशन लगता है और काफी प्रीमियम लगता है, ठीक है। तो अंदर आ जाइए प्लीज। तो ये है आपका बेडरूम नंबर वन, जहां पे अगर मैं बताऊं आपको तो बेड तो दी गई है आपको किंग साइज की, स्क्रीन पे आपको साइजेस देखने को मिल जाएंगी। फिर भी इसकी साइज अगर मैं बताऊं तो बारह बाई ग्यारह की साइज है, जहां पे आपको मैं बताऊं शो अपार्टमेंट की तरीके से इसको फर्निश किया गया है, चीजें लगाई गई हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका बेड है, सामने आ जाती है आपकी wardrobe, study kind of thing यहाँ पे अरेंज किया गया है, ठीक है। तो ये सारी चीजें अरेंज करने के बाद आप देख सकते हैं कि स्पेस कितना बचा है। अगर आप ये अपार्टमेंट परचेस करते हो तो क्या लगाओगे? मुझे लगता है शायद ये चीजें बेसिक चीजें तो आपको ये लगानी पड़ेगी। ये लगाने के बाद आपको स्पेस काफी अच्छा मिल रहा है, ठीक है। इसके साथ आपको मिल रही है एक बालकनी, जिसको मैं अटैच बालकनी कहूंगा। प्लीज कम। अटैच बालकनी में आने के लिए ना आपको तीन ट्रैक में डोर्स मिल जा रहे हैं, दो ट्रैक में ग्लास डोर, एक मॉस्किटो मैश, और ये है आपकी बालकनी। ऊपर से इनक्लोज है तो प्राइवेसी का प्रॉब्लम नहीं आएगा। इसको हम जूलियट बालकनी भी कह सकते हैं, स्टैंडिंग बालकनी भी कह सकते हैं। यहाँ पे आ रही है आपकी टफन ग्लास, साइज काफी अच्छी है एसएस की रेलिंग के साथ। और ये सामने जो मैं बताऊं तो ये कंस्ट्रक्शन चल रही है, ठीक है, सेम अपार्टमेंट सेम डेवलपर का, और यही शो फ्लैट में दिखा रहा हूं, आगे आपको बिल्डिंग बन के मिलेगी। और इसकी कनेक्टिविटी की बात बताऊं तो आपको पता होगा, Ravet जो कनेक्टेड है ना, सेंटर है आपको Pune बैंगलोर हाईवे से भी कनेक्टेड है, Pune मुंबई हाईवे से भी कनेक्टेड है, एंड On Ravet BRTS road से भी कनेक्टेड है, ठीक है। तो इसकी कनेक्टिविटी काफी अच्छी है। अभी मैं दिखाता हूँ आपका अटैच वॉशरूम। अटैच इवन आप अटैच वॉशरूम को अगर आप देखते हो तो आपके इसके भी कलर टेक्सचर को भी आप देखेंगे तो सेम ही आपको लगेंगे। इवन आप अगर इसकी लेंथ देखते हो तो लगभग साढ़े आठ फीट की लेंथ है डोर की, सेम ऐसा आपको मिलने वाला है, जो काफी अच्छी चीज है, काफी प्रीमियम हो जाती है। यहाँ पे आ रही है आपकी वॉश बेसिन, नीचे एक स्लैब है तो आप यहाँ पे स्टोरेज बना सकते हो। ये है आपकी कमोड एंड ये है आपकी शावर सेक्शन। शावर सेक्शन की बात करूं तो जगुआर का प्रीमियम क्वालिटी का फिटिंग है। आप कमोड की बताऊं तो टोटो ब्रांड है एंड इसकी जो भी फिटिंग्स है आपकी जगुआर की है। वॉश बेसिन आपको अमेरिकन स्टैंडर्ड का मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको मैं बताऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपकी आ जाती है वेट एंड ड्राई एरिया को अलग कर दिया गया है, टाइल्स ऊपर तक लगाए गए हैं तो काफी चीजें आपको प्रिवेंट हो जाती है, आगे जो प्रॉब्लम हो सकती है। यहाँ पे वेंटिलेशन पर्पज से आपको विंडोज दी गई है, एग्जॉस्ट लगाया गया, तो ये सारी चीजें आपको इस अटैच वॉशरूम में मिलने वाले हैं, ठीक है। अब मैं आपको दिखाऊंगा आपका लिविंग सेक्शन। अगर समझो आपके पास कोई बाहर से गेस्ट आते हैं ना, तो आप ये बेडरूम नंबर वन यूज कर सकते हो, या तो आपके घर में पेरेंट्स हैं, थोड़े से बीमार अगर रहते हैं तो उनको भी यूज कर सकते हो। आगे उनको चलने में अगर थोड़ी सी प्रॉब्लम भी है तो आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। ये आपके कन्वीनियंट के अनुसार मैंने जस्ट आपको आइडिया देने के लिए बताया। ये है आपकी लिविंग स्पेस। लिविंग की बात करूँ ना तो आप देख सकते हैं कि साइज कैसी है। मैं बताऊं तो अगर मैं यहाँ पे बैठ रहा हूं तो ऑलमोस्ट आठ से दस लोग यहाँ पे एकोमोडेट हो सकते हैं। आठ से दस लोग आ जाएंगे, जहां पे आप देख सकते हैं सारी सिटिंग की व्यवस्था की गई है, सेंटर टेबल लगाए गए, इवन दो लगाए गए। सामने अगर आप बैठते हो तो इस साइड इस साइड आपकी आ जाती है टेलीविजन। अगर मैं डिस्टेंस की बात बताऊं तो सोफा टू आपकी जो टेलीविजन के डिस्टेंस है काफी अच्छी है, मतलब अच्छी खासी डिस्टेंस है। डॉक्टर भी कहते हैं कि भाई बच्चों को ना सामने नजदीक से टीवी ना दिखाया करें। और ऊपर पीओपी कर दिया गया है, तो अगर आप फ्लोर टू सीलिंग हाइट देखेंगे तो अभी भी मुझे लगता है नौ फीट के आसपास की है, जो काफी अच्छी है पीओपी के बाद। अदरवाइज आपको साढ़े नौ पौने दस का आपको फ्लोर टू सीलिंग हाइट मिलने वाला है। इसके साथ आ रही है आपकी डाइनिंग स्पेस, तो मैं आपको डाइनिंग दिखाऊं तो ये है आपकी डाइनिंग, जहां पे आपको मैं बताऊं तो ऑलमोस्ट दो, दो चार एंड दो छह लोगों के लिए डाइनिंग स्पेस बनाई गई है। आप इसमें छह से आठ लोग तक आप कस्टमाइज कर सकते हो। आपको बस जस्ट डाइनिंग टेबल थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा और अच्छा सा ब्यूटीफुल सा शैंडलियर आ गया है। ये जस्ट शो फ्लैट है तो इंटीरियर किए गए हैं ये सारी चीजें। आपको जो मिलेंगे वहां पे सॉफ्ट वॉल्स रहेंगे, उसको अपने तरीके से आप कस्टमाइज कर सकते हैं। इसकी जो भी साइज होगी आपको स्क्रीन पे देखने के लिए मिल जाएगी। नाउ अब मैं दिखाता हूँ आपका लिविंग बालकनी, जो लिविंग के साथ आपको मिलने वाली है। आइए, लिविंग बालकनी में आप जैसे आते हो ना तो तीन ट्रैक में आपको डोर्स मिल जाते हैं, ग्लास डोर मिल जाते हैं और तीनों और काफी अच्छी क्वालिटी के हैं। टफन ग्लास काफी अच्छे खासे है। मुझे लगता है कि बारह से चौदह एम एम की टफन ग्लासेस यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। और ये है आपकी लिविंग बालकनी। ऊपर अगर आप नोटिस करेंगे तो ऊपर आपको वुडन फ्लोरिंग मिल रही है विथ इलेक्ट्रिफिकेशन के साथ। नीचे भी आपको वुडन फ्लोरिंग मिल रही है। ये कैसा है कि ये जो सैंपल फ्लैट बनाया गया था लगभग एक साल पहले बनाया गया था, अभी ये आपको काफी फिनिश्ड के साथ मिलेगा जैसा आप ऊपर देख रहे हो, तो कलर सेम वैसा ही आने वाला है। और ये आपकी टफन ग्लास, ये भी बारह से चौदह एम एम की आपको टफन ग्लास मिल जाती है एसएस की रेलिंग के साथ। अभी मैंने आपको बताया था बेडरूम नंबर वन में कि सामने आपकी बिल्डिंग बन रही है, ये शो फ्लैट मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसकी साइज आपको स्क्रीन पे देखने को मिलेगी। अब मैं दिखाता हूँ आपका किचन स्पेस, तो प्लीज कम।
क्योंकि ऐसा है ना कि घर में अगर आप हो तो महिलाओं का ज्यादा चलता है। तो महिलाएं क्या होती है ना कि खाना, अगर मैं बताऊं तो आज तो दोनों लोग खाना बनाते हैं, आ, मतलब महिलाएं और पुरुष में कोई वो है नहीं, बट मैं बताऊं कि आ, काफ़ी अच्छा लगेगा जो भी खाना बनाने वाले हैं। स्पेस काफ़ी अच्छा है। किचन की अगर आप थोड़ा सा दूर से देखें तो बहुत अच्छा खासा स्पेस आपको देखने को मिलेगा। किचन की जो प्लेटफॉर्म है वो काफ़ी अच्छी है, चौड़ाई काफ़ी अच्छी है, ग्रेनाइट काउंटर टॉप है, नीचे आपको क्लोज कैबिनेट किए गए हैं, ऊपर क्लोज कैबिनेट्स हैं, कुछ ओपन कैबिनेट्स रखे गए हैं। यहाँ पे आ जाती है आपकी चिमनी, गैस स्टोव यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। तो साइज काफी अच्छी है और कहीं पे भी आप देखें हौच पौच नहीं है। यहाँ पे आ जाएगी आपकी रेफ्रिजरेटर, प्लीज हमारे व्यूअर्स को दिखाएं, ये रेफ्रिजरेटर के लिए स्पेस है और इनफ स्पेस है, आप इनफ इंटीरियर कर सकते हैं। अब मैं दिखाता हूं आपको इसके साथ का अटैच यानी ड्राई बालकनी, ठीक है। आप देख सकते हैं एक सिंक आपको यहाँ पे मिल गया, दूसरा सिंक आपको मिल जाता है आपके ड्राई बालकनी या यूटिलिटी सेक्शन आप कह लीजिए इसको। यहाँ पे भी आप गंदे बर्तन चाहिए तो धो सकते हैं। ये देख सकते हैं स्पेस काफी अच्छा है, पॉइंट्स एंड टैप्स दिए गए हैं तो इसकी वजह से आप वॉशिंग मशीन लगा सकते हैं, क्लॉथ हैंगर लगा सकते हैं एंड ये आपका वेंटिलेशन का पार्ट होगा, तो ये आप यूज कर सकते हो एज पर योर वेंटिलेशन। अभी मैं चलता हूँ अपार्टमेंट के दूसरे सेक्शन में, यानी आपके सेकंड बेडरूम को दिखाता हूं मैं। तो आप जैसे किचन के सामने आप देखते हैं ना, तो किचन के सामने आपका सेकंड बेडरूम आ रहा है। किचन के सामने मैंने क्यों ऐसा मैंने उस पर प्रभाव किया, दबाव डाला, क्योंकि किचन के सामने आपका वॉशरूम नहीं आना चाहिए, एज पर वास्तु वो सही नहीं है, ठीक है। तो मैं इसमें ट्राई करता हूं कि जो चीज़ें बताऊं थोड़ी सी आपको वास्तु स्पेसिफिकेशन वो सारी चीज़ें मैं आपको लेके बताता चलूं। तो ये है आपका सेकंड बेडरूम, जहां पे टेक्निकली अगर मैं बताऊं ना तो सेकंड बेडरूम जो होता है वो बच्चों के लिए बनाया जाता है, ठीक है। जैसा कि आपको मैंने बनाया, फर्स्ट बेडरूम आपने बना लो गेस्ट के लिए या पेरेंट्स के लिए, ठीक है। सेकंड बेडरूम आप बना लेते हो अपने बच्चों के लिए। बट यहाँ पे साइज अगर आप देखेंगे बेड की तो किंग साइज की बेड है लगभग, ठीक है। ये छः बाई छः की है, किंग साइज की थोड़ी बड़ी आती है। एंड यहाँ पे देखेंगे तो वार्डरोब आपकी आ जा रही है और अच्छी खासी डेप्थ के साथ आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे कितने भी बच्चों के कपड़े रख लो, कभी प्रॉब्लम नहीं होने वाले। एंड ये ना स्लोप फ्लैट काफी अच्छा खासा इंटीरियर किया गया। अगर मैं इसकी बताऊं तो डेप्थ यहाँ पे भी काफी यूटिलाइज हुई है, ठीक है। यहाँ पे भी मतलब दोनों साइड में हुई है यूटिलाइज, काफी ज्यादा हुआ है। इसकी साइज एग्जैक्टली मैं स्क्रीन पे दे दूंगा। बेसिकली इसकी साइज की बात करूँ तो 11.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन की साइज है। एंड यहाँ पे आप वेंटिलेशन पर्पस इसका विंडोज देख सकते हैं, नीचे वाला एज इट इज रहेगा, टफन ग्लास से काफी अच्छी क्वालिटी की है। ऊपर वाला मूव कर सकते हो as per your ventilation purpose, जो तीन ट्रैक में है, दो ट्रैक में ग्लास डोर, एक मॉस्किटो मैश के साथ। अब मैं दिखाऊंगा आपका नेक्स्ट पोर्शन। जैसा कि आपने इसमें देखा सेकंड बेडरूम में आपको वॉशरूम कॉमन मिलने वाला है। तो बाहर आपको मिल जाती है एक वॉश बेसिन, एक स्लैब है। तो यहाँ पे आ जाती है आपकी कमोड, सॉरी यहाँ पे आ जाती है आपकी स्टोरेज, ठीक है। तो यहाँ एक स्लैब मैंने, जब भी आपको स्लैब रहता है तो मैंने हमेशा बताया कि आप नीचे आप स्टोरेज बना सकते हो, वो काफी इजी होता है बनाना भी। और ये है आपका कॉमन वॉशरूम, प्लीज कॉमन वॉशरूम में आप जैसे देखो तो आपको आ जाती है कमोड टोटो की एंड यहाँ पे आ रही है आपकी शावर सेक्शन। ये भी एक बहुत ही अच्छा मूव है, मतलब एक अच्छी चॉइस है कि आपका वेट एंड ड्राई एरिया नीचे आप देखेंगे ना तो अलग कर दिया गया, एक स्लैब नीचे इसका वेट एरिया, एक स्लैब ऊपर इसका ड्राई एरिया, एंड दोनों को अपोजिट में किया गया है। तो क्या होता है ना कि जब भी आप वॉशरूम में आते हैं ना, अगर आपने शावर सेक्शन यूज कर लिया है तो आपका पूरा कॉमन वॉशरूम गीला हो जाता है। तो इससे क्या होगा ना, ये कॉमन वॉशरूम गीला नहीं होगा क्योंकि दोनों सेक्शन को अलग कर दिया गया है। नाउ अब मैं दिखाता हूं आपका attach third bedroom, sorry third bedroom, ठीक है। थर्ड बेडरूम में अगर आप आते हो तो इसको आप टेक्निकली बना सकते हो आपका मास्टर बेडरूम, घर के ओनर के लिए बेडरूम, ठीक है। सॉरी लाइट थोड़ी सी कमी है, कैसा है कि लाइट तो मैं आपको जस्ट दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, माफ़ी चाहता हूँ आपसे लाइट की वजह से, बट यहाँ पे आप देख सकते हैं तो आ जा रही है आपकी किंग साइज की बेड। मास्टर बेडरूम है ये आपका, साइज एग्जैक्टली स्क्रीन पे आपको दिख रही है, अच्छी खासी बेड आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप वार्डरोब देखेंगे तो फुल लेंथ में है और इसकी डेप्थ लगभग डेढ़ से दो फीट की है। कई सारे लोगों ने बताया कि डेढ़ से दो फीट नहीं होती, बट आप आके चेकआउट कर सकते हैं सर, आप अपना मेजरमेंट टेप लेके आए, आप चेक कर सकते हैं। ये डेढ़ से दो फीट की लगभग इसकी डेप्थ है, ठीक है, और अच्छी खासी है। अगर डेढ़ से दो फीट हो जाती है तो आप सोचो कितनी सारी चीजें आप अंदर रख सकते हो, ठीक है। इसके साथ आ रही है आपकी अटैच बालकनी, और यहां पे आपको इस अपार्टमेंट में थ्री बी एच के के साथ चार बालकनी मिल रही है, ठीक है। आइए, ये है आपकी अटैच बालकनी। अटैच बालकनी में आने के लिए आपको तीन ट्रैक में डोर है, दो ट्रैक में ग्लास डोर, एक मॉस्किटो मैश, और ये है आपकी ऊपर से इनक्लोज है तो प्राइवेसी का प्रॉब्लम यहाँ पे भी नहीं है। नीचे आपको वुडन फिनिशिंग के साथ आएगा, ऊपर आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है वुडन फिनिशिंग विद इलेक्ट्रिफिकेशन के साथ। ये टफन ग्लास आ रही है, अच्छी खासी 12 से 14 एम एम की ग्लास होती है ये, एंड ये है आपका एसएस की रेलिंग, काफी ब्यूटीफुल है, और सामने आपकी बन रही है आपकी बिल्डिंग, ठीक है। तो इसकी साइज आपको स्क्रीन पे दे दूंगा। अब मैं दिखाता हूं आपको इसका अटैच वॉशरूम कैसा होने वाला है, तो प्लीज कम मैं आपको दिखा देता हूं। अटैच वॉशरूम में जैसे आप आते हो तो सबसे पहले मैं आपको गौर कराना चाहूंगा आपके डोर्स पे। लेंथ कितनी अच्छी है, आपने अगर पूरा वीडियो देखा है तो लेंथ आप देख सकते हो सारा बहुत अच्छा है, ठीक है। वॉश बेसिन आ रही है, कमोड आ रहा है, सॉरी वॉश बेसिन आ रही है, स्लैब आ रहा है, तो नीचे आप स्टोरेज बना लोगे। एंड ये है आपकी कमोड स्पेस एंड ये है आपकी शावर सेक्शन। अगर साइज की बात करूं तो साइज काफी अच्छी लग रही है मेरे को, देख लो, मतलब कैसे ना, चौड़ाई भी अच्छी है, लंबाई भी अच्छी है, ठीक है। इतनी अच्छी आ, मतलब साइजेस मुझे नहीं लगता कि वॉश अटैच वॉशरूम में आ रहे हैं इस प्राइस रेंज में, ठीक है। नहीं तो प्राइस काफ़ी बढ़ गए हैं इस एरिया में। एक करोड़ पैंतालीस लाख रुपए में थ्री बी एच के अपार्टमेंट और इस स्पेसिफिकेशंस के साथ शायद अब नहीं आ रहे हैं। तो ये अच्छी ऑप्शन है आपको देखने के लिए। ऊपर तक टाइल्स लगाए गए हैं, फिटिंग्स आपकी सारी प्रीमियम है। फिटिंग्स के बारे में जानना आप मुझे कॉल कर सकते हैं। कमोड है ये आपकी एंड वो भी प्रीमियम क्वालिटी की है। तो अभी क्या होता है ना कि ये आपको एग्जैक्टली साइज में आपको स्क्रीन पे दे दूंगा। ये थ्री बी एच के अपार्टमेंट ग्यारह सौ का कारपेट है ये। 1148 का कारपेट है और सिर्फ एक करोड़ पैंतालीस लाख रुपए। कनेक्टिविटी वाइज बताऊं बहुत ज़्यादा अच्छी है आपको। ये मुकाई चौक से कनेक्टेड है, आपको ये Pune बैंगलोर हाईवे से कनेक्टेड है, Pune मुंबई हाईवे से कनेक्टेड है, ठीक है। ये आपका B R T S road Ravet से कनेक्टेड है, Ravet के सेंटर में है ये। कई सारे स्कूल्स कॉलेजेस सारे नियर बाई हैं, हॉस्पिटल्स नियर बाई हैं। तो जो भी आपकी बेसिक चीज़ें होती है ना, वो सारी चीज़ें यहाँ पे मिल रही है। स्क्रीन पे आपको नंबर दिख रहे हैं, आप मुझे देख रहे हैं Asset Ustaad यूट्यूब चैनल पे। अगर आपको ये साइट विजिट करना है तो आप प्लीज जाकर कॉल कर सकते हैं, स्क्रीन पे हमारे नंबर है। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।